Hello Friends, मैं Geeta Melwan स्वागत करती हूँ आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Negotiable Instruments Act के बारे में। Negotiable Instruments Act है जो ये बना हमारा 1881 में। नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट, इसका मतलब क्या होता है? Negotiable, negotiable means transfer instrument, written, written instrument, ऐसा रिटर्न इंस्ट्रूमेंट जो कि ट्रांसफरेबल है। Negotiable Instruments Act के जो कुछ इसमें सेक्शन है, उनमें से जो इम्पोर्टेंट सेक्शन है वो हम डिस्कस करेंगे। फर्स्ट है हमारा सेक्शन 4। सेक्शन 4 है हमारा प्रोविजरी नोट से। आपसे क्वेश्चन में पूछ सकते हैं कि प्रोविजरी नोट है जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में कौन सा सेक्शन है, तो आपको ऑप्शन में से चूज करना होगा। देखिए, आप ये तीनों ऐसे याद कर सकते हो, पहले होगा प्रोमिसरी नोट, फिर बिल ऑफ एक्सचेंज, फिर होगा चेक। 4 5 6। प्रोमिसरी नोट का होगा सेक्शन 4, बिल ऑफ एक्सचेंज का होगा सेक्शन 5, चेक का होगा सेक्शन 6। आपसे पेपर में ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि प्रोमिसरी नोट है वो क्या है। ऑप्शन बहुत सारे दिए होंगे आपको, उधर आपको चूज करना है Negotiable Instrument Act. Bill of exchange को भी पूछ सकते हैं कि ये क्या है, आप बताओगे नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट। प्रोविजरी नोट क्या है, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट, और बिल ऑफ एक्सचेंज भी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट, चेक भी क्या है, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट। अब हमें पता होना चाहिए प्रोमिसरी नोट क्या है। प्रोमिसरी नोट होता है जो बायर है इसको वो लिखता है। जैसे बायर ने किसी सेलर से सामान खरीदा, वो उसको बोलेगा कि मैं आपको इतने पैसे इतनी तारीख को दूंगा, तो वो एक पेपर पर लिख के देगा, उस पर साइन कर देगा, तो वो होगा प्रोमिसरी नोट, क्योंकि इसमें प्रोमिस करने वाला उस पर उसको बना रहा है, तो इसको बोलेंगे प्रोमिसरी नोट। नेक्स्ट हमारा section 5 bill of exchange. Bill of exchange को जो सेलर है वो ड्रॉ करता है। जैसे कोई कोई सेलर है वो अपना सामान बेच रहा है, तो वो एक बिल ऑफ एक्सचेंज ड्रॉ करेगा, उस पर लिखेगा कि आपने मेरे से इतना सामान लिया है और इतने पैसे का है, इतनी तारीख को आपने मुझे पैसे देने हैं, उस पर वो उसके बायर के साइन करवा लेगा। ये हो गया हमारा बिल ऑफ एक्सचेंज। नेक्स्ट हमारा सेक्शन 6 में है चेक। चेक पर किसी को पैसे दे, देने जो भी है, चेक का आपको पता ही है कि चेक पे साइन करके आगे बायर को दे देते हैं, सॉरी सेलर को दे देते हैं। नेक्स्ट है हमारा सेक्शन 7। सेक्शन 7 में क्या है, ड्रोवर, ड्रोई एंड पेई, इनके बारे में बताया हुआ है। ड्रोवर, ड्रोई एंड पेई, आपको पता नहीं चाहिए कि ड्रोवर क्या है, ड्रोई क्या है एंड पेई क्या है। देखो बिल्कुल इजीली मैं आपको बताती हूँ ड्रोवर क्या है।
मान लो देखो मैं बैठी हूँ, मेरे ड्रोर में चेक है, मैंने क्या किया, अपने ड्रोर से चेक निकाला और उस पर साइन करके दे दिया, तो मैं हो गई ड्रोर, मतलब चेक को लिखने वाला, जिस पे चेक, जिसके साइन चेक पर होते हैं, होता है ड्रोवर। ड्रोई क्या हो गया, जैसे बैंक जिसके थ्रू पेमेंट होती है वो हो गया ड्रोई। एंड पेई, पेई हो गया जिसको पैसे मिलेंगे, बेनिफिशरी। यहाँ पे पेई ड्रोवर को भी पेई कह सकते हैं और थर्ड पर्सन भी पेई हो सकता है। अगर ड्रोवर अपने आप ही पैसे निकलवा रहा है तो वो हो गया पेई, अगर कोई थर्ड पर्सन पैसे निकलवा रहा है तो वो हो गया हमारा पेई। ठीक है, पेई हमारा ड्रोवर भी हो सकता है और थर्ड पर्सन भी हो सकता है। ड्रोवर चेक को लिखने वाला होगा क्योंकि वो ड्रोवर से चेक निकालेगा और उस पर साइन करेगा। ड्रोई हो गया बैंक जिसके थ्रू पैसे निकलते हैं, ड्रोई मतलब जिसके पास चेक जाएगा। नेक्स्ट हमारा सेक्शन एट। सेक्शन एट में क्या है, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट होल्डर। इसमें होल्डर की डेफिनेशन बताई हुई है कि होल्डर कौन है, जिसके पास वह इंस्ट्रूमेंट होगा वो होगा होल्डर, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट का होल्डर। नेक्स्ट है सेक्शन नाइन। सेक्शन नाइन क्या होता है, इसमें क्या है सेक्शन नाइन में होल्डर इन ड्यू कोर्स। इसमें बताया गया है holder in due course. Holder in due course means जिसके पास वो ड्यू कोर्स में वो इंस्ट्रूमेंट है वो होगा होल्डर इन ड्यू कोर्स। जैसे हमारे पास बैंक में कोई कस्टमर आया और उस कस्टमर के हैंड में वो चेक है, तो उस टाइम उसको ही बोलेंगे holder in due course. Next हमारा section ten, payment in due course. Payment in due course means due course के अकॉर्डिंग पेमेंट करना। जैसे हमारे पास चार से सॉरी दस से पाँच के बीच में हम पेमेंट कर रहे हैं, payment in due course. Next हमारा section fourteen, negotiable sorry negotiation means when a negotiable instrument is transferred from one person to another, that person become the holder. Negotiation means एक कोई भी एक इंस्ट्रूमेंट है वो दूसरे पर्सन को ट्रांसफ़र किया जा सकता है। वो यहाँ पे बताया मैंने आपको नेगोशिएशन क्या होता है, ट्रांसफरेबल इंस्ट्रूमेंट कोई भी रिटर्न में, और जिस पर्सन को वो ट्रांसफ़र हो जाता है वो हो जाता है उसका होल्डर। नेक्स्ट हमारा सेक्शन फिफ्टीन। सेक्शन फिफ्टीन बताता है इंडोर्समेंट की डेफिनेशन है इसमें। Endorsement signed by the holder on the front और back of the negotiable instrument. Instrument ये नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट पर साइन करके वो आगे इंडोर्स कर सकता है। देखो एक एक ही होता है अलोंजी, क्या होता है, एक क्वेश्चन में था कि अलोंजी क्या होता है। अलोंजी इंडोर्समेंट करते हुए जब देखो साइन कर रहे हैं, ए बी को इंडोर्स कर रहा है तो वो उस पर साइन करके आगे देगा, वो आगे साइन करके देगा, ठीक है, ऐसे करके तो फिर ऐसे तो उस पर जगह खत्म हो जाएगी ना, चेक मान लो चेक है तो फिर क्या करते हैं उसके साथ एक कागज़ लगा देते हैं, फिर उस कागज़ पे साइन शुरू हो जाते हैं। तो जो उस चेक के साथ वो कागज़ लगा होता है ना जिस पे हम साइन कर रहे होते हैं इंडोर्स करने के लिए, तो उसको बोलते हैं हम अलोंजी। इंडोर्समेंट के कुछ टाइप्स होते हैं, वो मैं आपको बताती हूँ।
टाइप्स ऑफ इंडोर्समेंट, यहाँ पे हम इंडोर्समेंट किस किस प्रकार से हो सकता है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। फर्स्ट हमारा endorsement in blank. Endorsement in blank में क्या होता है कि जो इंडोर्सर होता है वो अपने साइन कर देता है सिर्फ, ठीक है। उसके बाद वो उस चेक को, चाहे वो चेक खाली भी हो, किसी के कोई भी अपना नाम फिल करे, उसमें अपना अकाउंट नंबर फिल करे कि इस अकाउंट में जाना है या किसी को भी पे करना है, ठीक है। ये पूरी, पूरा ब्लैंक होता है, इस पर सिर्फ इंडोर्सर के सिग्नेचर होते हैं। इंडोर्सर और इंडोर्सी, सबसे पहले आपको इसको पता होना चाहिए, इंडोर्सर जो कि इंडोर्स कर रहा है और इंडोर्सी जिसको इंडोर्स किया जा रहा है। नेक्स्ट हमारा endorsement in full. Endorsement in full means endorser है जो वो उस पर अपने साइन करेगा, साथ में उस पर नाम भी लिखेगा कि इस पर्सन को के अकाउंट में ये पैसा जाना है, जो भी है उस पर साइन के साथ वो उसको फिल कर देगा पूरे को। वो होता है हमारा इंडोर्समेंट इन फुल। नेक्स्ट हमारा रिस्ट्रिक्टिव इंडोर्समेंट। रिस्ट्रिक्टिव इंडोर्समेंट का मतलब होता है वो आगे उसको चेक को आप इंडोर्स नहीं कर सकते। जैसे हम अपने इंडोर्सर ने साइन कर दिए और उस पर लिख दिया कि ये राम के अकाउंट में, राम के अकाउंट नंबर चार सौ दस में ही ये चेक है जो राम के अकाउंट चार सौ दस में ही जाएगा। नेक्स्ट हमारा four partial endorsement. Partial endorsement है, इसमें endorser endorse only certain amount. इसमें कुछ अमाउंट को ही वो करता है कि हाँ इसमें से, इस चेक में से इतनी अमाउंट इसके अकाउंट में जाएगी, ये वैसे अब वैलिड नहीं है पार्शियल इंडोर्समेंट। नेक्स्ट हमारा कंडीशनल इंडोर्समेंट। कंडीशनल इंडोर्समेंट क्या होता है, इसमें कंडीशन रख देते हैं, जैसे कि ये पैसा राम को मिलेगा लेकिन तभी मिलेगा जब उसकी शादी हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे ना कंडीशन रख दी जाती है, कोई भी कंडीशन रख सकता है। ये हो गया हमारा कंडीशनल इंडोर्समेंट। नेक्स्ट हमारा सेंस रिकोर्स इंडोर्समेंट। इसमें क्या होता है, इंडोर्सर है जो अपने आप को बिल्कुल फ्री कर लेता है कि अब उसकी मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। जैसे कि उसने चेक दे दिया, चेक दे दिया उसने राम के नाम, ठीक है, कि राम के अकाउंट में जाएगा, तो वो विदाउट रिकोर्स हो जाता है चेक में कि मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं है, चेक उसको दे दिया तो बस मैं अब यहाँ से फ्री हूँ, चाहे उसके अकाउंट में जाए, मतलब जिस भी के भी अकाउंट में जाए मैंने इसके नाम से दे दिया है। अगर किसी के रॉन्ग अकाउंट में चला गया तब भी मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं है। नेक्स्ट है सेवन फैकुलेटिव इंडोर्समेंट। नेक्स्ट हमारा seven facultative endorsement. The endorser can increase और डिक्रीज his obligation. इसमें क्या कर सकता है, जो इंडोर्सर है वो अपनी ओब्लिगेशन को बढ़ा भी सकता है और कम भी कर सकता है। जैसे कि वो बोल सकता है कि इस चेक का पेमेंट है वो राम को कर दिया जाए, अगर उसकी पेमेंट ना हो तो मुझे वापस नोटिस देने की ज़रूरत नहीं है। इसको बोलते हैं हम फैकल्टेटिव इंडोर्समेंट, कि उसने अपना ये बढ़ा भी लिया ओब्लिगेशन और ओब्लिगेशन कम भी कर सकते हैं। ये थे हमारे टाइप्स ऑफ इंडोर्समेंट।
नेक्स्ट है हमारा cheque, when cheque can not be endorsed. Cheque को कब कब हम इंडोर्स नहीं कर सकते। देखो सबसे पहले हमारा जनरल क्रॉसिंग, अगर चेक पर जनरल क्रॉसिंग है मतलब अकाउंट पे ही हो गया तो उस पर हम चेक को इंडोर्स नहीं कर सकते। नेक्स्ट है स्पेशल क्रॉसिंग, स्पेशल क्रॉसिंग में भी हम चेक को इंडोर्स नहीं कर सकते। नोट नेगोशिएबल, अगर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट नहीं है उसको भी हम इंडोर्स नहीं करते। देखो चेक वैसे भी चेक लिखा है, चेक है जो क्या है नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है, नोट नेगोशिएबल नहीं है, इसकी हम पेमेंट नहीं कर सकते। अगर not sorry not negotiable instrument है उसको हम इंडोर्स नहीं कर सकते। नेक्स्ट है रिस्ट्रिक्टिव इंडोर्समेंट, अगर रिस्ट्रिक्टिव इंडोर्समेंट है उसको भी हम इंडोर्स नहीं कर सकते। रिस्ट्रिक्टिव इंडोर्समेंट के बारे में मैंने आपको बताया था कि जैसे राम के अकाउंट, राम के अकाउंट में पैसा जाना, राम के 410 अकाउंट में ही पैसा जाना है, न कि किसी और में, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिए हैं टाइप्स ऑफ इंडोर्समेंट और कहाँ पे इंडोर्समेंट इंडोर्स नहीं होता है चेक। अब Negotiable Instruments Act का नेक्स्ट सेक्शन है हमारा सेक्शन 15 था हमारा इंडोर्समेंट की डेफिनेशन थी। अब नेक्स्ट है हमारा सेक्शन, सेक्शन 18। इसमें क्या है, अगर चेक पर अमाउंट वर्ड्स में और डिजिट में लिखा है, दोनों में से जो अगर डिफरेंट अमाउंट है, वर्ड्स में अलग लिखा हुआ है और डिजिट में अलग लिखा हुआ है, तो हमने क्या करना है, जो वर्ड्स में लिखी हुई है उसको प्रेफरेंस देनी है, उसी अकाउंट उसी के अकॉर्डिंग हमने पेमेंट करनी है। ये सेक्शन 18 बताया गया है कि जो शब्दों में लिखी हुई अमाउंट है उसी के अकॉर्डिंग हमने पेमेंट करनी है चेक की। नेक्स्ट सेक्शन हमारा सेक्शन 19, इसमें दिखाया गया है payment on demand. An instrument is payable on demand if the time for payment is not specified on it. अगर इंस्ट्रूमेंट पर कोई डेट मेंशन नहीं की गई है, कोई स्पेशल डेट, तो इसमें क्या है, जब भी डिमांड होगी तब उस इंस्ट्रूमेंट की पेमेंट की जाएगी, जब भी वो प्रेजेंट किया जाएगा इंस्ट्रूमेंट। नेक्स्ट हमारा सेक्शन 20, इसमें क्या है, the holder can complete the incomplete instrument. इसमें क्या है, अगर चेक है मान लो उस पर सिर्फ साइन है, तो क्या है, जो होल्डर है जिसको वो मिला है वो उस चेक को कंप्लीट कर सकता है और उसकी पेमेंट ले सकता है। नेक्स्ट हमारा सेक्शन 22, इसमें डेफिनेशन है बिल ऑफ सॉरी इसमें बताया गया बिल ऑफ एक्सचेंज को, bill of exchange matures on the date due date, grace period of 3 days. इसमें ना सेक्शन 22 में 3 डेज का ग्रेस पीरियड का के बारे में बताया हुआ है कि बिल ऑफ एक्सचेंज है जब मैच्योर होता है ना उसके बाद उसको 3 डेज का ग्रेस पीरियड भी मिलता है। मान लो ये 20 को मैच्योर होना था तो इसको 3 डेज का ग्रेस पीरियड मिलेगा, वो 23 को मैच्योर होगा। नेक्स्ट है सेक्शन 87। सेक्शन 87 में क्या है, मटेरियल अल्टरेशन।
इसमें बैंक को प्रोटेक्शन मिलती है। कैसे? जब मटेरियल अल्ट्रेशन हो, ठीक है, और क्या है, बैंकर ने उस जैसे चेक पे मटेरियल अल्ट्रेशन है उसमें कोई कटिंग हो रखी है और हमने ध्यान से देखा है, इसको बोला जाता है नेक्ड आइज से भी देखने पर अगर उसमें कोई मटेरियल अल्ट्रेशन नहीं दिख रही है तो ऐसे में बैंकर को प्रोटेक्शन मिलेगा। हमारा मटेरियल अल्ट्रेशन, अगर चेक पर मटेरियल अल्ट्रेशन हो रखा है तो क्या होगा, उसकी पेमेंट नहीं होगी चेक की। नेक्स्ट हमारा सेक्शन 89, 89 में क्या है, प्रोटेक्शन टू बैंक। अगर मटेरियल अल्ट्रेशन है और बैंकर ने नेक्ड आइज से उसको देखा है, मतलब उसमें मटेरियल अल्ट्रेशन नहीं लग रहा है, उसने उसने कस्टमर ने चेक पर करेक्शन किया हुआ है, ठीक है, लेकिन बैंकर को देखने से, ध्यान से देखने पे भी वो अल्ट्रेशन नहीं दिख रही है, तो इसमें क्या होता है, बैंकर को प्रोटेक्शन मिलेगी सेक्शन 89 में। नेक्स्ट हमारा सेक्शन 131, सेक्शन 131 में क्या है, प्रोटेक्शन टू कलेक्टिंग बैंक। जो कलेक्टिंग बैंक है उसको प्रोटेक्शन मिलेगी अगर उसने ड्यू डिलीजेंस में काम किया है। नेक्स्ट है सेक्शन 138, 138 में क्या है, dishonour of cheque. Dishonour cheque कब हो जाता है, देखो जब किसी कस्टमर ने किसी पर्सन को चेक दिया है, ठीक है, और उसमें क्या है, उसमें सफिशेंट बैलेंस ना हो तो क्या हो जाता है, चेक का डिसऑनर हो जाता है। तो इसमें क्या होता है, जो जिसको वो चेक मिला था उस होल्डर को, उस कस्टमर को जिसने वो चेक दिया है उसको 30 दिन के अंदर अंदर नोटिस देना होता है कि आपके अकाउंट में इनसफिशेंट बैलेंस था, इस वजह से ये चेक की पेमेंट नहीं हुई है। तो उस कस्टमर को, सॉरी ड्रोवर को जिसने चेक दिया है उसको 15 दिन के अंदर अंदर उसको या तो पेमेंट दे देनी है होल्डर को, या फिर उस अकाउंट में सफिशेंट बैलेंस रखना है ताकि उस चेक की पेमेंट हो सके, अदरवाइज उस पर पेनल्टी लगती है ड्रोवर पर। ड्रोवर कौन होता है, जो चेक लिखता है। तो ये थे हमारे Negotiable Instruments Act 1881 के इम्पोर्टेंट सेक्शन जिसके बारे में मैंने आपको बताया है। इनको अच्छे से रिवाइज कर लेना, 2-4 बार पढ़ोगे तो याद हो जाएगा। Thank you.